वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं कि एक नया payment list जारी हुआ है, जो कि अभी तक एक, दो, तीन, चार, पाँच तक जारी हुआ था, लेकिन अब जो है नया payment list जारी हो चुका है सिक्स। तो इसके बारे में हम चर्चा करेंगे कि इसमें किसका किसका नाम हो सकता है। तो आप लोग वीडियो को पहले देख लीजिए, उसके बाद आप लोग चेक कीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में आपका लिंक है, आप वहां पर जा कर के चेक कर सक-, सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आप लोगों को गूगल क्रोम ओपन करना है, ठीक है। गूगल क्रोम को आपको ओपन करना है एंड गूगल क्रोम में आपको टाइप क्या करना है हम आपको बता देते हैं। यहाँ पे गूगल क्रोम आपको ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको लिखना है V I C K Y I N F O dot C O M. इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेकिन आप यहाँ से टाइप करके जरूर आइएगा। यहाँ पे देखिए सबसे फर्स्ट जो website है इस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पर आ गए। अब आपको यहाँ पे थ्री लाइन पर क्लिक करना है एंड नीचे आकर के आपको स्कॉलरशिप अपडेट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप स्कॉलरशिप अपडेट पर क्लिक करेंगे, देखिए यहाँ पे फर्स्ट website आपका यहाँ पे आएगा, फर्स्ट आर्टिकल, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक कर दीजिएगा, आपको नीचे आना है स्क्रॉल करके। नीचे आने के बाद आप इसमें साथ पढ़ सकते हैं, इसमें जो भी लिखा हुआ है, ठीक है, कि कब कितने टोटल payment list यहाँ पे जारी कर दिए गए हैं। अभी तक सिक्स payment list. अगर आप अप्लाई नहीं किए तो आप अप्लाई कीजिए, अभी डेट है अप्लाई करने का, ठीक है। अब आप यहाँ पे स्क्रॉल करके नीचे आना है एंड स्क्रॉल करते हैं यहाँ पे वीडियो भी मिल जाएगा आपको। नीचे आने के बाद देखिए यहाँ पर आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा सिक्स्थ payment list, इसके सामने आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक किया पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर देखिए छठे payment list आ चुके हैं। यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग कि student six payment list for ready for payment, यानी पेमेंट होने के लिए आपका रेडी हो चुका है सिक्स्थ payment list. अब इसमें आपका नाम है कि नहीं आप कैसे चेक कीजिएगा, तो आपको सबसे पहले यहाँ पर आके आपको डिस्ट्रिक्ट चूज करना है, आपका जो भी डिस्ट्रिक्ट है। उसके बाद आपको कॉलेज चूज करना है, जो भी आपका कॉलेज है तो आप कॉलेज आराम से चूज कीजिएगा। एंड आपको कैटेगरी चूज कर लेना है, जो भी आपका कैटेगरी है। उसके बाद आपको जेंडर, उसके बाद आपको लिस्ट चूज करके सर्च पर क्लिक कर देना है। जैसे ही सर्च पर क्लिक कीजिएगा आपको नीचे आ जाएगा। अगर नीचे नहीं आ रहा है तो आप कैटेगरी गलत चूज किए हैं, कैटेगरी को सही कीजिएगा एंड आपका नीचे आ जाएगा। देखिए यहाँ पर जैसे ही आप इसको भर लीजिएगा, उसके बाद आपको नीचे देखिए payment list का नाम आ चुका है। यहाँ पे रेडी फॉर पेमेंट दिखाई दे रहा है, यानी पेमेंट के लिए रेडी हो चुका है इनका। अब इनको पैसे दिए जाएंगे, तो इनका रेडी फॉर पेमेंट है। अभी नेक्स्ट बार में हम इसमें बताएंगे कि आपको सेंड फॉर पेमेंट कब होगा। तो आप लोग अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि ऐसे ही स्कॉलरशिप से रिलेटेड जो है जानकारी आप लोगों को इस चैनल पर मिलते रहते हैं। तो आप लोग सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए एंड इसको लाइक कर दीजिए, ताकि ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हम किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड जय हिंद जय भारत।